नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं पंद्रह बड़ी खबरों को विस्तार से। सीएम नीतीश के लिए ये स्वतंत्रता दिवस बेहद खास, गांधी मैदान में सत्रहवीं बार तिरंगा फहरा बनाया ये रिकॉर्ड। भारतीय स्वतंत्रता की सतहत्तरवीं वर्षगांठ बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए बेहद खास है। इस मौके पर उन्होंने एक ऐसा रिकॉर्ड कायम किया है जिसे तोड़ना आने वाली पीढ़ियों के लिए बेहद ही मुश्किल होगा। कुर्सी के बादशाह कहे जाने वाले नीतीश कुमार ने पटना के गांधी मैदान में मंगलवार को सत्रहवीं बार तिरंगा झंडा फहराया। नीतीश मुख्यमंत्री के रूप में सबसे ज्यादा बार झंडा फहराने वाले व्यक्ति बन गए हैं। मंगलवार को नीतीश कुमार ने ऐतिहासिक गांधी मैदान में तिरंगा झंडा फहराकर रिकॉर्ड का एक नया परचम लहरा दिया। नीतीश कुमार ने बिहार के पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्णा सिंह का रिकॉर्ड तोड़ दिया। सबसे ज्यादा झंडा फहराने का रिकॉर्ड श्री बाबू का नाम था। नीतीश कुमार बिहार में अब सबसे ज्यादा बार झंडा फहराने वाले मुख्यमंत्री बन गए हैं। नियोजित शिक्षकों पर होगा फैसला, दस लाख रोजगार मिलेंगे, नीतीश कुमार के स्वतंत्रता दिवस भाषण की बड़ी बातें। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पटना के गांधी मैदान में आयोजित स्वतंत्रता दिवस समारोह में शिरकत की। अपने संबोधन में सीएम नीतीश कुमार नीतीश कुमार ने कहा कि अगले साल तक नीतीश सरकार 10 लाख लोगों को सरकारी नौकरी देने का लक्ष्य पूरा कर लेगी। इसके अलावा 10 लाख लोगों के लिए रोजगार के अवसर भी अगले साल तक उपलब्ध हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी होने के बाद नियोजित शिक्षकों के संबंध में निर्णय लिया जाएगा और उन्हें सरकार से जोड़ने पर अंतिम निर्णय होगा। अभी कई मुद्दों पर विचार विमर्श चल रहा है। सीएम नीतीश ने शिक्षकों के लिए कहा कि वे मन लगाकर बच्चों को पढ़ाएं। जो शिक्षक मन लगाकर बच्चों को पढ़ाएंगे उनके लिए भविष्य में भी बेहतर अवसर उपलब्ध होंगे। सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक बिंदेश्वर पाठक का निधन, दिल्ली एम्स में ली अंतिम सांस। सार्वजनिक शौचालयों के निर्माण में अग्रणी सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक और सामाजिक कार्यकर्ता बिंदेश्वर पाठक का मंगलवार को दिल का दौरा पड़ने से दिल्ली स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में निधन हो गया। उनके एक करीबी सहयोगी ने ये जानकारी दी। बिंदेश्वर पाठक 80 वर्ष सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक थे, जो भारत स्थित एक सामाजिक सेवा संगठन है। ये संगठन शिक्षा के माध्यम से मानव अधिकारों, पर्यावरण, स्वच्छता, अपशिष्ट प्रबंधन और सुधारों को बढ़ावा देने के लिए काम करता है। सहयोगी ने बताया कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर सुबह राष्ट्रीय ध्वज फहराया और उनके तुरंत बाद गिर पड़े। उन्हें एम्स दिल्ली ले जाया गया। अस्पताल के एक सूत्र ने कहा कि पाठक को अपराह्न एक बज के बयालीस मिनट पर मृत घोषित कर दिया गया। उन्होंने बताया कि मौत का कारण हृदय गति का रुक जाना है।
पीएम नरेंद्र मोदी ने आखिरी बार फहराया तिरंगा, अगले साल हम लोगों की बारी, लालू का दावा। आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने मंगलवार को दावा करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आखिरी बार दिल्ली के लाल किले पर तिरंगा फहराया है। लालू अपनी पत्नी एवं बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास पर स्वतंत्रता दिवस मनाने के बाद पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मैं इस अवसर पर देश के लोगों को शुभकामनाएं देता हूं और महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, मौलाना अबुल कलाम आजाद और बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जैसे महान लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं, जिनके योगदान को देश कभी नहीं भूल सकता। अपने कई दशकों के राजनीतिक जीवन में भाजपा के घोर विरोधी रहे लालू से पत्रकारों ने जब यह पूछा कि अगले साल लोकसभा चुनाव के बाद स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर क्या मोदी तिरंगा फहरा सकेंगे, उन्होंने कहा ना, नहीं फहरा सकेंगे। उन्होंने कहा कि यह उनका आखिरी था। जब पत्रकारों ने यह पूछा कि आगे क्या होने वाला है तो आरजेडी प्रमुख ने अगले लोकसभा चुनाव के बाद विपक्षी महागठबंधन इंडिया के सत्ता में आने की ओर इशारा करते हुए कहा कि अगली बार हम लोग आएंगे। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया बड़ा ऐलान, जन औषधि केंद्रों की बढ़ेगी संख्या। पीएम नरेंद्र मोदी ने आम लोगों को नई सौगात देने का ऐलान किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर लाल किले से घोषणा करते हुए कहा कि लोगों को सस्ती दवाएं और शहरों में उपलब्ध कराया जाएगा। इसके लिए जन औषधि केंद्रों की संख्या दस हजार से बढ़ाकर पच्चीस हजार करने का लक्ष्य रखा है। जन औषधि केंद्र की ये दुकानें उन स्थानों पर खोली जाएगी जहां पर दवाओं की उपलब्धता कम है और लोगों को दवाओं के लिए ज्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं। पीएम नरेंद्र मोदी ने सतहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले की प्राचीर प्राचीर से राष्ट्र को संबोधित करते हुए यह भी कहा कि जन औषधि केंद्रों ने लोगों, विशेषकर मध्यम वर्ग को नई शक्ति दी है। महंगाई से मिली आजादी, आज से पचास रुपए किलो मिलेगा टमाटर। केंद्र सरकार ने थोक बाजारों में कीमतों में गिरावट को ध्यान में रखते हुए एनसीसीएफ और नाफेड को 15 अगस्त से पचास रुपए प्रति किलोग्राम खुदरा मूल्य पर टमाटर बेचने का निर्देश दिया है। दोनों एजेंसियों की ओर से प्रमुख खपत केंद्रों के जरिए खुदरा उपभोक्ताओं को लगातार टमाटर की बिक्री की जा रही है। इसमें एनसीआर, जयपुर, कोटा, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, प्रयागराज, पटना, मुजफ्फरपुर, आरा, बक्सर शामिल है। हर घर तिरंगा अभियान के नाम दर्ज हुआ रिकॉर्ड, जश्न आजादी मनाते 8.8 करोड़ लोगों ने अपलोड की सेल्फी। राष्ट्रीय स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री की एक अपील ने रिकॉर्ड स्तर पर प्रतिक्रिया दर्ज की है। बीते दिनों पीएम मोदी ने देशवासियों के हर घर तिरंगा अभियान चलाने का आह्वान किया था। पीएम ने लोगों से अपने सेल्फी भी वेबसाइट पर अपलोड करने की अपील की थी। मंगलवार के लगभग 8.8 करोड़ लोगों ने वेबसाइट पर अपनी सेल्फी अपलोड की है। हर घर तिरंगा वेबसाइट के होम पेज के आंकड़ों के मुताबिक यह तिरंगे के साथ एक फोटो अपलोड करने का विकल्प है। होम पेज की जानकारी के अनुसार दोपहर 12 बजे तक तिरंगे के साथ आठ करोड़ इक्यासी लाख इक्कीस हजार पाँच सौ इक्यानवे सेल्फियां अपलोड की गई।
में कमजोर हुआ मानसून, बारिश के लिए तीन दिनों तक करना होगा इंतजार। बिहार में अब अगले तीन दिनों तक मानसून थोड़ा कमजोर रहने वाला है। अब लोगों को तीन दिन बाद झमाझम बारिश देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार सूबे में तेरह से 16 अगस्त तक मानसून की गतिविधियां थोड़ी कमजोर रहेगी। 17 अगस्त से राज्य के कई जिलों में झमाझम बारिश के आसार फिर से बन रहे हैं। दरअसल बिहार में मानसून को लेकर गुजर रही ट्रफ रेखा फिलहाल बिहार से दूर होती नजर आ रही है। इस लिहाजा से पूरे बिहार में बारिश के लिए लोगों को तीन दिन का इंतजार करना पड़ सकता है। हालांकि कहीं कहीं बारिश का नजारा देखने को मिल सकता है। इधर राज्य में सर्वाधिक वर्षा निर्मली में तिरासी मिमी हुई। अभी मानसून ट्रफ का पश्चिमी छोर हिमालय की तलहटी की ओर है, जबकि इसका पूर्वी छोर बहराइच, सीतामढ़ी, किशनगंज से होकर मणिपुर तक है। बिहार में बाढ़ जैसे हालात, कटिहार में कोसी और महानंदा खतरे के निशान के ऊपर, गंगा भी उफान पर। गंगा व कोसी और इसकी सहायक नदियों के जलस्तर में लगातार वृद्धि दर्ज की जा रही है। कटिहार जिले के कुरसेला ब्रिज के समीप कोसी नदी का जलस्तर खतरे के निशान को पार कर गया है। कोसी और महानंदा के साथ ही गंगा और बूढ़ी गंडक भी उफान पर है। कटिहार में गंगा चेतावनी व खतरे के निशान के बीच बह रही है। यहाँ मनिहारी और झारखंड के साहेबगंज के बीच गंगा नदी में जया जलयान व नाव के परिचालन पर प्रशासनिक स्तर के अगले आदेश तक के लिए रोक लगा दी गई है। पूर्णिया में जिले से होकर गुजरने वाली नदियां महानंदा, परमान, कन, कनकई आदि सभी नदियों का जलस्तर बढ़ा हुआ है, लेकिन सभी खतरे के निशान से नीचे बह रही है। मधेपुरा में कोसी सहित सहायक नदियों के जलस्तर में बढ़ोतरी हुई है। राज्य में एक महीने में एक दिन भी कक्षा से नहीं आने वालों का कटेगा नाम, कॉलेज प्राचार्यों को भेजा गया पत्र। बीआरए बिहार विश्वविद्यालय के विभिन्न पीजी विभागों और कॉलेजों में स्नातक और पीजी कोर्स में नामांकन के लेकर कक्षाओं से लगातार अनुपस्थिति रहने वाले विद्यार्थी के खिलाफ कार्रवाई शुरू की गई है। जिन विद्यार्थियों की उपस्थिति 75 प्रतिशत से कम होगी उन्हें किसी भी हाल में परीक्षा फॉर्म भरने नहीं दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि सख्ती बढ़ने के बाद कॉलेजों में विद्यार्थियों की संख्या में भी बढ़ोतरी हुई है। बकरी पालन के लिए सरकार देगी 50 से 60 प्रतिशत अनुदान, बेरोजगारों को मिलेगा प्रोत्साहन। जानिए क्या है पूरा योजना। राज्य को बकरी पालन व मांस उत्पादन क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने के लिए सरकार बड़ी पहल करने जा रही है। पशुपालन एवं मत्स्य संसाधन विभाग रोजगार सृजन के लिए समेकित बकरी एवं भेड़ विकास योजना के तहत 50 से 60 प्रतिशत अनुदान देगा। साथ ही बैंक ऋण के ब्याज पर भी 50 प्रतिशत अनुदान का प्राविधान किया गया है। सरकार ने इसके लिए चालू वित्त वर्ष में तत्काल तेरह करोड़ रुपए बजट का प्राविधान किया है। 20 बकरी व एक बकरा, 40 बकरी व दो बकरा और 100 बकरी व पांच बकरा के पालन के लिए सरकार बेरोजगारों को प्रोत्साहन देगी।
में बारिश के बाद सब्जियों की फसल पर पड़ा असर, कीमत में लगी आग। बिहार में बारिश के बाद सब्जियों की फसल खराब हुई है, कीमत पर वर्षा का असर पड़ी है। वहीं अब कई तरह के सब्जियों के भाव में इजाफा हुआ है। बारिश की वजह से पिछले तीन चार दिनों में हरी सब्जियों की कीमत में दस रुपए से अधिक की बढ़ोतरी हो चुकी है। इन दिनों ज्यादातर हरी सब्जियों की कीमत चालीस से पचास रुपए प्रति किलो के ऊपर है। सब्जियों में सबसे महंगा छोटे आकार का चटैल एक सौ साठ रुपए प्रति किलो तो फर, फरसबीन एक सौ चालीस रुपए प्रति किलो शनिवार को बिका। वहीं धनिया पत्ता दो सौ रुपए किलो और हरी मिर्च अस्सी से सौ रुपए प्रति किलो के भाव पर बिकी। कढ़ी पत्ता दो सौ रुपये प्रति किलो बिक रहा है। सब्जी विक्रेताओं की माने तो आने वाले कुछ दिनों में सब्जियों के दामों में वृद्धि देखने को मिल सकती है। टमाटर के अलावा नेनुआ, भिंडी, परवल, करेला, बैगन जैसी कई सब्जियां भी महंगी हो गई है। कोई ताकत हाजीपुर सीट से चुनाव लड़ने से नहीं रोक सकती, चाचा पारस का चिराग पर पलटवार। हाजीपुर लोकसभा सीट को लेकर चाचा पशुपति पारस और भतीजा चिराग पासवान के बीच जुबानी जंग छिड़ गई है। दोनों ही नेता इस सीट से चुनाव लड़ने को लेकर अपने अपने दावे कर रहे हैं। कुछ दिन पहले चिराग पासवान ने कहा था कि मैं चाहता हूं कि हाजीपुर सीट से मेरी मां चुनाव लड़े। इस बीच राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय मंत्री पशुपति पारस ने कहा कि 2024 लोकसभा चुनाव में दुनिया की कोई ताकत मुझे हाजीपुर से चुनाव लड़ने से नहीं रोक सकती। रविवार को एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए हाजीपुर पहुंचे पशुपति पारस ने ये बातें कही। चिराग पासवान का नाम लिए बिना ही पशुपति पारस ने कहा कि कुछ लोग भ्रम फैला रहे हैं। इस क्षेत्र को लेकर जितनी भी भ्रामक खबरें चल रही है वो बारिश के दौरान मेढकों के शोर मचाने जैसी है। पशुपति पारस ने कहा कि हाजीपुर की जनता ने 1977 से लगातार मुझे और मेरे बड़े भाई रामविलास पासवान को काफी सम्मान दिया। 2019 के लोकसभा चुनाव में हमारे नेता रामविलास पासवान ने यहां से चुनाव नहीं लड़कर मुझे यहां से चुनाव लड़वाया था। हाजीपुर की जनता का सेवा करने और हाजीपुर की विरासत मेरे कंधे के ऊपर सौंपी थी, जिसका निर्वहन मैं करूंगा। पाठक के फैसले से कोचिंग एसोसिएशन नाराज, नीतीश से करेंगे के के पाठक की शिकायत। बिहार के शिक्षा विभाग का डोर जब से के के पाठक के हाथों में है, रोज दिन कुछ न कुछ बदलाव हो रहा है। पाठक ने अब सरकारी स्कूलों के अलावा कोचिंग संस्थाओं पर भी अंकुश लगाया है, ताकि कोचिंग जाने के बजाय छात्र छात्राओं का स्कूल न छूटे। बता दें कि सुबह नौ बजे से शाम चार बजे तक बिहार में सभी कोचिंग संस्थान बंद रहने का आदेश मिला है। के के पाठक के इस आदेश से कोचिंग एसोसिएशन फॉर भारत नाराज है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के फैसले को लेकर कोचिंग एसोसिएशन ने कहा कि इस फैसले से यहां के बच्चे कोटा, दिल्ली जैसे शहर में पढ़ने चले जाएंगे। कोचिंग एसोसिएशन ऑफ भारत के सचिव सुधीर कुमार सिंह ने कहा कि बिहार में कोचिंग संस्थान बंद करने से सात से आठ लाख रोजगार प्रभावित होंगे।